चलिए दूस्तों बात करते हैं सीकूर कोशन के बारे में, इस कोशन में एक्जाम लेने का सिंप्लिफाइदा वैल्यू, इसको सॉल किजिए और बताइए कि इसका राइट अंसर क्या है, तो देखिए इस परकार के कोशन को सॉल करने का तरीका जो है, वो तरीका है बोर्डू मास रूल, बोर्डू मास रूल क्या कहता है, कि सबसे पहले आपको क्या करना है, ब्रैकेट सॉल करना, तो यह एक ब्रैकेट है आपका सबसे छोटा, फिर इसके यह वाला ब्रैकेट है, फिर आपका यह वाला ब्रैकेट है, फिर आपका यह वाला ब्रैकेट है, इसको सॉल क करने के बाद आपको 20 करना पड़ेगा ओफ और का मतलब होता है हिंदी में का मिलेगा पो लिखा हुआ इसको मतलब होता है इसको देखते हैं आप गुणा कर दीजिए पिर उसके बाद करेंगे दिवाइड फिर उसके हम 12 या इसको 4 से multiply करेंगा है तो दोनों का difference कितना है 2 by में कितना हो जागा 24 आजागा तो solve करने के बाद आगा 1 by में आपका 12 यह इसकी value गए बाद कितना है और यह minus अंदर जागे इसको minus कर देगा आपका उसके बाद 2, 4 अरिक 5 ये 5 बटे में आपका 2 आजाएगा इसको L से मिलेंगे तो इसको 6 से मंटिप्लाइ करना पड़ेगा तो 30 माइनस का 1 बाइ में आपका 12 हो जाएगा तो ये कितना हो जाएगा 29 बाइ में 12 आपकी इसकी वैली हो जाएगा इस पूरे की जगे आप लिख सक पी वैली बन जाएगे एक मायन अक्सर निशान है इसको स्वॉल करेंगे तो चार और एकी पांच तो पांच में आपका चार बट्टे में आपका चार न पर से इसे चैने मत्रिप्लाय करना पड़ेगा सोफ वाई इसको 1974 निसरल और जोकेगा इसके बार कि यह वाईकट खुलेनके तो यहांपर यह व्यरतर गारी दरेखेगिए तो दिवाइड कर निशान देरेगा तो थर्टीन बाइड में फोर मल्टिप्लाइड 24 बाइड में वन ये हो जाएगा तो चार चिक चोबी तेरा चोके बावन तेरा पंजे बैंसे तेरा चिक टतर यानि 78 जाएगा इस पूरे का सॉलिशन आएगा अब एक्जामने बटे में आपका 6 हो जाएगा यानि कि 13 बाइड में 6 हो जाएगा इसको सॉल करेंगे तो 78 इंटू में 6 बाइड में 13 होता है तो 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 थर्टी सिस्ट इसका राइट अंसर होगा यानि कि ऑप्शन जो बी होगा वह इस कोशन के लिए करेक्ट होगा आई होप आप सभी